नमस्का फैंड मैंनव भबली उर्मा पेपर हेकर में आपका सौग गत है तो फैंड आज हम यहां पर देखने बाले हैं अब यहां पर हो जाता है बिए पार्ट थाड का बिए थर्डियर का हिंधी साहित का 30 पर से नेaking को मिले गा और यह है जो हमारा हो जाता है वो कौन सा हो जाता है पार्ट फर्स्ट रहने बाला है ठीक है जिसमें हम कितने क्यूशन देखने बाले हैं जिसमें हम कम से कम 80 क्यूशन कवर करने बाले हैं 80 क्यूशन कवर करने बाले हैं तीन भागों में डिवाइड होगी पीडियाप और आपको जिन लोगों पीडियाप डानलोड करना है बहुत सारी बुक्यें हैं उसमें इखटी करते रखी है कि आपके एक्जाम के लिए बहुत महातूर है अगर आपको वह है एम सी क्यों की पीडियाप चाहिए तो बिल्कु तो फर्स्ट कोशन हो जाता है तुमारा हिंदी भाथा का उदभब विकास से संबंदित क्योशन हो जाते हैं यहां से श्टार्ट तो क्योशन नमबर बन कह रहा है हिंदी के उदभब और विकास की पूरबृति सही भाथा सरंखला आपको बताना है कौन सी है ठीक है पहले प्रकरतिक संस्किर्ट अ बdoes्क आई थी या फिर बभवय का थी उसके बार इस रंकला बताना है वह सा की सही होगी तो बुर आइठ संस्कृत फिर आईती पाली फिर आईती प्रकर्दिक फिर आईती अभ्रंस और फिर क्या आईती फिर आईती अब हट्ट क्या आईती अब हट्ट आईती तो इस प्रकार से राई टांस रोजाएगा option number 2 ठीक है आगे बढ़ते हैं next question क्यों नेक्स्ट question का रूप का आपस सरप्र्थम हमें किस गरिंत में मिलता है यह आपको बताना है कौन सा राइट होगा हेम चंदे कृत शादनु सार या कभीरवाणी में जगनिक कृत परमाल रास या प्रक्ष की यह बिल्कुल राइट अपना रहने वाला है हिंदी के प्रार्मिक रूप का बहास जो है सरप्रिथम किस गंथ मिलता है हिंदी भासा के विकास को किसने युगों में बाटा गया है हिंदी भासा का जो विकास है उसे कितने युगों में बाटा गया है योंको बताना है 2,3,6 या फिर 8 कौन सा विल्कुल राइट रहने वाला है तो हिंदी भासा के जो विकास है उसे तीन भागों में डिवाईड किया गया है राइट आंसर हो जाएका option number 2 आगे बढ़ते हैं यहां पर हिंदी का आरंब कब से हुआ 990 भी, 1150 या फिर 1500 भी राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है तो हिंदी का जो आरंब हुआ था पह हुआ था 1000 इसापूर्ब से राइट आंसर रहने वाला है option number 2 आगे बढ़ते हैं कि बास्तीविक सूत्रधार कौन थे यह आपको बताना है हिंदुस्तानी, अरब के अलीफा, अफगानी या फिर हो जाएगा फारस के मुसल्मान तो राइट आंसर रहने वाला है हिंदी सबद का बास्तीविक सूत्रधार जो थे वो हो जाते हैं फारस्त के मुशलमान को जाते हैं फारस्त के मुशलमान राइट आंसर अप्शे नमबर दा रहने वाला है आगे बढ़ते हैं अब हट भासा का तात्वर्य है प्राकरतिक, पाली, डिंगल या फिर परिनिष्ठित अप भ्रहंस से कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है तो अब हट भासा को जो तात्वर्य है वो हो जाता है परिनिष्ठित अप भ्रहंस थे क्योंकि हिंदी के बाद कौन से आई थी यही आई थी है ना आगे बढ़ते हैं के रहा हिंदी को भासा या भाखा कहते थे कौन कहते थे यह आपको बताना है भासा या भाखा कहते थे कौन कहते थे कबीर तुलसी केसब या ओपियोग तो सब ही राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है बिल्कुल राइट आंसर आए कौन केशद हो जाता है राइट आंसर ऑप्शन नमबर साठी को रहता है केशद रुकिएगा बहासा को भाखा कौन कहते थे है ना कबीर भी कहते थे, तुलसी भी कहते थे, केसब भी कहते थे, उप्युक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है, ठीक है, हिंदी को भासा और भाका सभी कहते थे, कबीर भी कहते थे, तुलसी दास भी कहते थे, केसब भी कहते थे, और उप्युक्त सभी यहाँ प बिहार को हिंदी प्रदेस नहीं माना, किसने नहीं माना ये आपको बताना है, डॉक्टर भॉला नात तिवारी ने, डॉक्टर स्याम सुनदर दास ने, डॉक्टर गिडियर्शन ने, डॉक्टर दुआरिका परसाथ सकसेन ने, कौन सा बिल्कुल राइट आंचर हमारा रहने वाला है तो किस प्राख्यात भासा बैज्ञानिक ने बिहार को हिंदी भासा प्रदेश नहीं माना तो बोगो जाते हैं डॉक्टर गिलियर सन्ने राइट आंचर आप्शन नमबर सा आगे बढ़ते हैं निम्निकित में से किस प्रांत क्यों राजभासा हिंदी है किस प्रांत की राजभासा हिंदी है को बताना है महराष्ट गुजरात पंजाब हिमाचल प्रदेश राइट आंचर हमारा क्या रहने वाला है तो निम्न के तमेंसे किस प्रांत की राज भासा हिंदी है तो वो जाती है किसकी हिमाचल प्रदेश की राज भासा कौन है भई हिंदी है राई टांसर अप्शन नमबर दा आगे बढ़ते हैं या पर next question कहा रहा है निम्न मेंसे हिंदी किस प्रदेश की भासा नहीं है निम्न म ही है राइट आंसर option number सा और ऑब यहां से स्टार्ट असाथis की बोलीयों का समान सब्सक्राइब केंदी के तो राइट एंचर रहने आएगा हमारा पांच उप बहां साए नहीं है पांच उपभासाई हैं, आगे बढ़ते हैं, पूर्भी हिंदी में बोलियों की संख्या कितनी है, यह आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, पूर्भी हिंदी में कितनी बोलियों की संख्या है, आगे बढ़ते हैं, निम्रिकित में से कौन सी बोली, पूर्भी हिंदी के अंतरकत आती है, यह आपको बताना है, ब्रजभासा, अबधी, खड़ी बोली, या फिर जादू, यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा, तो जो पूर्भी हिंदी है, उसके अंतरकत आती है, अबधी बहासा आती है, राइट अंसरो दाएगा, ऑक्शन नमबर बाठी है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एकोशन के उक्शन नमबर फोर कह रहा है, अबधी बहासा का विकास, किस अपभरंस से हुआ है, यह आपको आंगदी बहासा से राइट अंसर उप्शन नमबर सा रहने वाला है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहां कह रहा है तुम्हारा, बैस बाडी किस बोली का दूसरा नाम है, यह आपको बताना है, कौन सा विलकुल राइट अंसर अपना रहने वाला है, कन्नो जी, अबधी, ब कहा जाता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इकूशन, क्योसर नमबर सिक्स हमारा कह रहा है, निमिकित बोलियों में सर्व पिर्थम बोली कौन सी आपको बताना है, अबधी, वगेली, चतिस गड़ी या बांगरू, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, अबध अबधी या फिर लहंदा, कौन सा बिलकुल राइट आंसर हमारा रहने बाला है, साहित की देश्टी से तथा निमिकित बोलियों में सर्व पिर्थम बोली कौन सी है, बही बांगरू, सोरी, कौन सी रहेगी, अबधी भांसा हो जाएगी, राइट आंसर आप्शन नमबर सा, सूफी कभियों ने अपनी कृतियां प्राय किस भांसा में लिखी है, सूफी जो कृति थे, उन्होंने अपनी जो करतियां लिखी थी, बही किस भांसा में लिखी थी, आपको बताना है, ब्रज भांसा, आबधी, बुन्देली, या 36 रड़ी, सूफी कभियों ने जो भांसा है लिखी थी, बही किस में लिखी थी, ब्रज भांसा में लिखी थी, किस में लिखी थी, ब्रज भांसा में लिखी थी, सही है न, या अबधी भांसा में, ब्रज भांसा में या अबधी भांसा में, सूफी जो कभी थे, उन्होंने किस में लि राइट आंसर मारा क्या रहने वाला है जाइसी किस भासा के कभी है तो बहो हो जाते हैं अबदी भासा के कभी हो जाते हैं जाइसी ठीक है जाइसी किस भासा के कभी है अबदी भासा के कभी है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां कह रहा है, जाईसी ने अपना महाकाब पदमाबत वो किस भाशा में लिखा है, यह आपको बताना है, कौन सा बिलकुल राइट रहने वाला है? ठीक है कि यहां पर जाइसी ने अपना महाकाब्य पदमाबत किस भासा में लिखा है यह आपको बताना है मैथली प्रजभासा अबधी या फिर बुंदेली कौन सा है पर बिल्कुल राइट आंस हमारा रहने वाला है यह पर कौन सा राइट हो जाएगा बई जाइसी किस भासा के कभी है जाइसी है अबधी भासा के कभी तो लोंने जो पदमाबत है उनकी जो महाकाब्य किसमें लिखा होगा अबधी ही भासा में लिखा होगा राइट आंस ऑप्शन नमबर सा आगे बढ़ते हैं अबधी भासा का प्रिथां महाकाब्ब कौन सा आपो बदाना है राम चरित मानस पदमाबद आखीरी कलंब या पर उपक्त में से कोई नहीं राइट अंसा रहने वाला है 4 पर लासा को प्रिम हुं फिरय सा हागा है इसका है को जाहिं कर और फ़े Зबसे को देख कर देखें कांज हमारा क्या रहने वाला है न बेस्ट क्लिशें ॐ democratic के अधर जो हुआ जो ही इस गोदी झिलतल है 특्को जो कि तो किए थोड़ा सब आप अबी क्यूशन हमारा कहा था यहां पर ता अबधी भासा का पिर्थम महा का बे कौन सा है यह अपना हो जाएगा पदमाबत नेक्स कौशन पदमाबत और रामचित मानस किस बोली के गरंत है यह आपको बताना है पहला हो जाएगा ब्रजमासा दूसरा भोचपूरी तीसरा अबधी और खड़ी बोली कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है यह आपको यहां पर बताना है तो राइट आ और रामचितमास क colours के हैं अब हैं साके हो जाते हैं रहें कि अब आ बढ़ते हैं नेक्स कुशन का आख ऑनसर में और राम चालित षैनमानस कि वहाएक दे आ रहे हैं तबामे आ पको तो राइट आंसर मारा क्या हो जाएगा राम चर्त मानस इस भाँ सा में लिखी गई है हुआ बब बहतेयों सी यहां पर अब्नेल खड़ी कौन सा발 रहने हैं आपको पता है पूरबी हिंदी की किस उपवासा की बोली है आपको बताना अगला हिंदी पूरबी हिंदी बिहारी हिंदी या पहारी हिंदी कौन इसका और लॉक्त राइड अपना रहने इवाला है तो किसकी है पूर्भी हिंदी की भोली है राइट अंसर ऑप्शन नमबर बाप आगे बरते हैं च्छतीस गड़ी बोली किसे प्रदेश में बोली जाती है यह आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा च्छतीस गड़ी बोली जो है वो कहा हो लेती है च्छतीस मानी जाती है किसे अर्द्र मांगदी से पैसाची से प्रकृतिक से पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति जो मानी जाती है वो किसे मानी जाती है यह आपको बताना है सभी को पताओगी सब्सक्राइब बोलियां है आपको बताना है पश्चिमी जो हिंदी है उसकी जो बोलियां है वह देखर नहीं हो जाती है आगे बढ़ते हैं नेक्स हमारा कहरा है पर देख को फिर चला गया कि अब तो बेस का रहने वाला को बताना है रहाए खड़ी भोली का सरप्रताम परियों किसने किया खड़ी ऑली का सब्रताम किसने किया ललू-लाल इंसाला खान ने सदल मुस्रने या फिर अमीर खुष्रों ने राई टांसर मारा क्या रहने वाला है भटीबोली का यह विए किस ने किया था अ मीरी कुस्रों ने किया था राई टंसर उप्शनifer दा आगे बढ़ते हैं खड़ी बोली के पर दम चार लेखक हैं कौन-कौन है यह आपको बथाना है सदल्मिस्र इंसालला खां सदा सुकलाल लाल बातिन्वहिशंद बालि किस्न भट ललूला सदल इंसालला खां भाटन भर अड़िचंद ललूला सदल्मिस्र शिप्रसाद सितारे सदा सुखलाल और चौते ललूलाल चारों के चारों नायम इंपोर्टेंट हैं बार-बार एक्जाम में रिपीट हो रहे हैं इन्हें याद कले हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां पर कहा रहा है नासी के तो खान के रचैता कौन है आपको बताना है सदल मिस्र भारतनुरी च क्या रहने वाला है जैद तो नहीं निकल गया इखकत कर रहा है अज यह जा रहे हैं तो यह जा नहीं रहा है रुकिए हैं अ करें चाहने के लेकल कौन है ऐं कि इस strategy रहने वादले रहने वाला है कि बियुक्ती तुजिए ऐन्श्य गजा होजाय का mix कौन है और यहां की रहने वाला है तो प्रेम सागर के जो लेका के हैं वो हो जाते हैं ललू-लाल राइट अंसर ऑप्शन की बाइब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एकोशन की ओर नेक्स्ट एकोशन में रहा है कि सांकेत की रचना किस भासा में की गई है है जो सांकेथ है मैंथन चल्भ अरग हो डब्रा को अगे बढ़ते हैं निम्निकित में कौन सी बश्च्चिमी हिंदी की बोली कौन है आपको बताना है ब्रजबहासा अबदी मैथली या फिर बहुत कुरीफ राइट आंसर मारा क्या रहने वाला है बताना है बुंदेली ब्रजबहासा अबदी मैथली राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है आयों गयों कारों यह हो जाती है ब्रजबहासा की बोली तो राइट आंसर हो जाएगा आप्शन नमबर बाद हगे बढते हैं बिहारी भान साब्लतां भर्यक्रात नहीं आती है बिहारी भां साब्लताब एप्र शल्कों ben Grad बताना है मिफुमें फ्टाकर सैया और खुम exceeded क्योंश हो जाएगा जो सूर्स आगर है, किस बहासा में लिखा गया आपको बाताना है, खड़ी बोली में, ब्रज बहासा में, अबदी में, या फिर मैथली में, राइट अंस अमारा क्या रहने वाला है, सूर्स आगर किसका है, सूर्दास की है, जो किस्से है, ब्रज बहासा से संब्देता है, र राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है प्रज बहां साम में लिखी गई है राइट आंसर अप्शन नम्बर सा आगे बढ़ते हैं इन में से कौन सी पश्चमी हिंदी की बोली है आपको बताना है बांगरू मैथली मारबारी या फिर बगेली राइट आंसर रहने वाला है इ जाटू किस बोली को कहते हैं जो जाटू है जाटू किस बोली को कहते हैं आपको बताना है बांगरू संदी पंजाबी या फिर पहाडी राइट आंसर के रहने बाला है जो जाटू है वो कहते हैं सिंधी भासा को किसको सिंधी भासा को जाटू के नाम से भी जाना जाता है आगे बढ़ते हैं यहां पर कहा रहा है बोल चाल में हर्याण भी बोली को कहा जाता है अब यह कह रहा है हर्याण भी बोली को क्या कहते हैं जाटू किसे कहते हैं सिंदू को अब हर्यान भी बोली को क्या कहा जाता है यह आपको बताना है कौन सा विल्कुल राइट अपना रहने वाला है जिन लोग का आंसर आ रहा है यहां पर हर्यान भी बोली को भी बैजाटू ही कहा जाता है अर्यान भी बोली को भी जाटू ही कहा जाता है हो सकता है कोई करबड हो मगर भाई गैस पर में आपके जो बुक है उसमें तो यही दे रेक्षा है ठीक है आगे देखते हैं या पर 34 निमिकित में कौन सी पूर्भी हिंदी की बोली Lam बोली नहीं है ठीक है कौन सी बोली नहीं है यही हो जाएगा Option Number 2 क्योंकि बगेली किस की है पष्चिमी हिंदी की है आगे बढ़ते हैं next question next question का answer जेगा next question का answer मार कहा रहने वाला है यहां कहा रहा है तुमारा पूर कौन सी बोली ब्रजभासा से बहुत मिलती जुलती है कौन सी बोली ब्रजभासा से बहुत मिलती जुलती है कन्योजी, बुंदेली, बांगरू, या फिर बगेली राइट answer माय का रहने वाला है जो ब्रजवासा से मिलती है, वो मिलती है कन्योजी, राइट answer option number A आगे बढ़ते हैं कौनसी बोली बिहारी बहासा बर्गे की नहीं है बिहारी बहासा बर्गे की नहीं है अब रहता है, बहुत कुरी मैतली, और मंगे ही है, मगर कन्यों जी नहीं है, रिट आंसर option number 2 आगे बढ़ते हैं, next question को, जहांसी और जालन में, जहांसी और जालन में कौन से बॉली बोली जाती है, जहांसी और जालों में कन्नोजी ब्रजभासा बुंदेली यान में से कोई नहीं राइट आंसर क्या रहने वाला आपको बताना है तो जहांसी में तथा कन्नोजी में यह किस सेटम बढ़ते हैं यह बुंदेली भासपूरी अबदी कि अलह ख decksारउ ब्रजभासा कि राइट आंसर अंबर आंगे माहिए निवनि में से कौन सी जहांसी पूर्भी हिंदी की नहीं है तो पूरभी हिंदी की कौन सी नहीं आपको बताना ह। अब दी घंड़ी। है यह पूर्भी हिंदी नहीं है आपको बताना है तो कॉन्साइए भी मैंतली या पूर भी हिंदी की नहीं है ठीक है आगे बड़ते हैं नैक्स कुछंट कुछं किहा रहा है कि बित्धापती किस बोली के कभी है बित्धापती जो रहा है ब्रजभासा मैंतली बगेली या पिर अभुधि abdi राइट अंसर मारा क्या रहने वाला है तो जो बिद्धा बती हैं वो हो जाते हैं मैथली के कभी ठीक है आगे बड़ते हैं हिंदी की नहीं आपको बताना है कौन सी बोली जो है वो बिहारी हिंदी की नहीं है मगाही मैथली और भाजप्री तो है मगर जो संधाली है वो नहीं है यह पहारी की मासा है ठीक है आगे बढ़ते हैं किया इन्वेश्य कौन सी बोली हिंदी की नहीं है हिंदी की नहीं है यह उसको बताना है ठीक है कौन सा राइट होगा अबधी ब्रज बगेली या फिर मराठी कौन सा बिलकुल राइट आंसर रहने वाला है तो अबधी है ब्रज है बगेली है मगर जो अपनी मराठी है वो इसकी नहीं आके बढ़ते हैं आप लास्टी कुछ रहो तरफेदेश में फ यहां पर आपके mcq का फस्ट पार्ट जो होता है कौनसा पार्ट जो फस्ट होता है वो complete होता है इसमें मैंने सर्फ आपको 60 क्यूशन दे पाया हूं क्योंकि फ्रेंट्स आपको फोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है ठीक है नेक्स्ट दो पार्ट आपको और मिलेंगे पार् कौनसा मिलने वाला है थर्ड मिलने वाला है जिसमें आपको थर्ड जो आया है वो complete हो जाएगा ठीक है तो फेट लाइक करना शेयर करना चैनल को subscribe करना तो फेट जय हैंज जय भारा